Hey guys welcome back to the AR YouTube channel और आज से कुछ ही दिन पहले 15 अगस्त 2022 को बोइंग 737-800 का एक विमान Ethiopian airline सूडान से उड़ान भरा। इस plane को लगभग ढाई घंटे उड़ान भरते हुए Addis Ababa Ethiopia जाना था। रात के अंधेरे में जब पूरी दुनिया सो रही थी, तब ये plane तारों के बीच टिमटिमाते हुए उड़ता जा रहा था। सूडान एटीसी लगातार plane को गाइड कर रहे थे। धीरे धीरे plane अपने मैक्सिमम एल्टीट्यूड पर पहुँच गया, लगभग सैंतीस हजार फीट के एल्टीट्यूड पर। एक बार जब plane हाई एल्टीट्यूड में पहुँच जाता है, तब pilots थोड़ा बहुत फ्री हो जाते हैं, क्योंकि अब plane को ऑटो pilot उड़ाना शुरू कर देता है। यही वो समय होता है जब pilot थोड़ा बहुत रेस्ट कर लेते हैं। रात का समय था, इसलिए दोनों में से एक pilot सो गया। Flight के दौरान pilot का सोना कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ तक कि खुद एयरलाइन कंपनी भी अलाउ करती है कि आप flight के दौरान थोड़ी बहुत झुपकी ले सकते हैं। लेकिन इथोपियन का केस थोड़ा अलग था। एक pilot तो सो गया, वहीं दूसरा pilot cockpit की निगरानी कर रहे थे। लगभग ढाई घंटे बाद उस दूसरे pilot को भी नींद आ गई, यानी कि ढाई घंटे बाद अब दोनों के दोनों pilots सो चुके थे और plane ऑटो pilot के भरोसे उड़ता जा रहा था। इस ढाई घंटे के सफर में ये plane Ethiopia पहुँच गया। अब इस plane को runway पर लैंड कराने के लिए लैंडिंग प्रोसीजर को फॉलो करना था। एटीसी के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार pilot को यह डिसीजन लेना था कि कब कहां कैसे लैंड करना है। एटीसी pilot को बार-बार कांटेक्ट करता रहा कि भाई अब लैंडिंग करने के लिए plane को नीचे उतारो, लेकिन अफसोस कोई सुनने वाला ही नहीं था। अब भी ये plane सैंतीस हजार फीट के एल्टीट्यूड पर उड़ता ही जा रहा था। फाइनली ये ऑटो pilot जो अब तक plane को उड़ा रहा था, वो भी एडीज एयरपोर्ट को पार करके डिस्कनेक्ट हो गया। plane में एफएमसी यानी कि flight मैनेजमेंट कंप्यूटर होता है। इसी कंप्यूटर में pilot पूरे flight प्लान को डाल देता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज एक plane है, यहाँ से ये plane उड़ान भरा। उड़ान भरने से पहले pilot सारा डाटा flight मैनेजमेंट कंप्यूटर में डाल देता है, जिसे कि टेक ऑफ के बाद plane को सैंतीस हजार फीट पर जाना है। इसके बाद plane सीधे उड़ता रहेगा जब तक कि ये एयरपोर्ट बी तक ना पहुँच जाए। अब ये flight मैनेजमेंट कंप्यूटर यानी कि ऑटो pilot plane को तब तक उड़ाता रहता है जब तक ये उस लोकेशन तक ना पहुँच जाए। इसके बाद आगे के flight प्लान को एफएमसी में डाला जाता है कि इस एयरपोर्ट के किस runway पर लैंड करना है, किस डायरेक्शन से लैंड करना है। हालाँकि ये सारा इंफॉर्मेशन pilot को पहले भी दी जा सकती है, लेकिन कहते हैं ना कि कल किसने देखा। हो सकता है कि pilot ने एफएमसी पर डाल दिया कि plane को runway 25 से अलाइन करो। ऐसे में जब ऑटो pilot plane को runway 25 पर ले जाएगा तो मैं भी उस runway पर कोई और plane मौजूद हो या फिर हवा का बहाव ऐसा ना हो कि plane runway 25 पर लैंड कर सके, इसलिए लैंडिंग प्रोग्राम को पहले ही नहीं डाला जाता, या फिर अगर डाल भी दिया जाता है तो लैंडिंग के समय इसे अपडेट कर दिया जाता है। Ethiopian airline के साथ भी कुछ ऐसा ही चल रहा था। plane के एफएमसी में ये सेट कर दिया गया था कि plane को Addis Ababa एयरपोर्ट तक ले चलो। इसके बाद pilot आगे का डिसीजन लेंगे कि कहां पर क्या कैसे लैंड करना है। लेकिन जब डिसीजन लेने का टाइम आया तब दोनों pilot नींद में थे। ऑटो pilot plane को तब तक उड़ाता रहा जब तक कि ये एयरपोर्ट तक ना पहुंच जाए। जैसे ही इस plane ने एयरपोर्ट को पार कर दिया वैसे ही ऑटो pilot डिस्कनेक्ट हो गया, क्योंकि इसे यहीं तक प्रोग्राम किया गया था। ऑटो pilot ने plane को एयरपोर्ट तक तो ले आया, लेकिन अब भी इसका एल्टीट्यूड सैंतीस हजार Feet था। अब कंप्यूटर ये देख रहा था कि अगला flight प्लान को pilot डालेगा, पर अफसोस कंप्यूटर को कोई भी इनपुट नहीं दिया गया। नॉर्मली ऐसे केस में जब pilot किसी भी इंस्ट्रूमेंट को यूज ना कर रहा हो, ऑटो pilot भी बंद पड़ गया हो, तो ये कंप्यूटर cockpit के अंदर एक अलार्म बजा देता है। Ethiopian airline में भी यही अलार्म बजने लगा। तभी दोनों pilot की नींद खुल गई। जब उन्होंने देखा तो पता चला कि हमने एयरपोर्ट को पीछे ही छोड़ दिया है। खैर plane को वापस मोड़ा गया और इसे सुरक्षित लैंड भी करा दिया गया। pilot के इस हरकत के बाद एयरलाइन कंपनी ने दोनों Pilots को सस्पेंड कर दिया जब तक कि पूरा इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट ना हो जाए। आज पूरी दुनिया दोनों Pilots को ही दोषी मान रही है, पर इसका एक दूसरा पहलू भी है जिसे हमें समझना चाहिए। Pilots भी इंसान ही होते हैं और हर इंसान को नींद आती है। सभी को समय के साथ साथ रेस्ट चाहिए। हमें ये नहीं पता कि flight से पहले दोनों pilot की नींद पूरी हुई थी या नहीं। कोई भी pilot रेगुलर ड्यूटी नहीं कर सकता, इसलिए बिना सोचे समझे किसी को गुनहगार भी नहीं ठहराया जा सकता। तो फिलहाल इस छोटे से news में अभी तक के लिए बस इतना ही। अगला केस स्टडी जल्द ही आने वाला है, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।